एक सीक्रेट सामग्री के साथ हम बनाएँगे dhaba style anda masala. एक बार आपने इस तरीके से ये सब्जी बनाई तो मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ कि आपकी बनाई ये सबसे tasty sabji बनेगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। अगर आपको रेसिपी अच्छी नहीं लगती तो आप डिसलाइक भी कर सकते हो। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले पैन में तीन टेबलस्पून Mustard oil लेना है। इसमें हम वन फोर्थ टीस्पून जीरा मिलाएँगे। अब इसमें हम तीन बारीक कटे हुए प्याज मिला लेंगे। ये सब्जी आप हो सके तो Mustard oil में ही बनाइएगा, सब्जी बहुत ज़्यादा tasty बनेगी। और हो सके अगर आपके पास लोहे का पैन है तो वही लीजिएगा, सब्जी का रंग भी बहुत बढ़िया आएगा और सब्जी खाने में बहुत ज़्यादा tasty बनेगी। प्याज का कलर हल्का सा बदल जाना चाहिए तो इसे हम तब तक भूनेंगे। गैस की आंच यहाँ पे मैंने तेज ही रखी है और यहाँ पे जो मैं quantity बता रहा हूँ दो से तीन लोगों के लिए काफ़ी हो जाएगी। अभी प्याज भून गया है, इसमें हम वन टीस्पून लहसुन की पेस्ट मिलाएँगे। अदरक को मैंने जुलियन में काट लिया है तो वो डाल देंगे। इसी के साथ दो कटी हुई हरी मिर्च है वो भी मिला लेंगे। इसे भी अच्छे से मिलाएँगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए। अभी प्याज को हम लगातार भूनते जाएँगे जब तक इसका जो कलर है वो बादामी ना हो जाए। अभी आप देख सकते हो प्याज पे बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है। तो अब इसमें हम टमाटर मिलाएँगे। यहाँ पे मैंने चार टमाटर लिए हैं और जिसे रफली क्रश कर लिया है। इसके ऊपर स्वाद के अनुसार नमक मिला देंगे। तो यहाँ पे टमाटर की बिल्कुल भी प्यूरी नहीं करनी है, इसे आपको रफली ही क्रश करना है। टमाटर के साथ नमक डालने से ये जल्दी से गल जाएँगे। तो अभी ये मिश्रण को हम अच्छे से भून लेंगे। अच्छे से इसे पकाना जरूरी है जब तक इसमें से तेल छूट ना जाए। चार से पांच मिनट बाद आप देख सकते हो ये जो मिश्रण है वो काफी गाढ़ा हो गया है और इसमें तेल निकलने की शुरुआत हो गई है। गैस के आंच को बिल्कुल धीमा कर देंगे। वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर मिलाएँगे, दो टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, वन टीस्पून इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मिलाएँगे। इसी के साथ इसमें हाफ टी स्पून जितना गरम मसाला मिलाना है। मसाले को हम एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। भुने हुए मसाले का स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा। अभी आप देख सकते हो प्याज, टमाटर और सारे मसाले अच्छे से भुन गए हैं। तो अब इसमें हम पानी मिलाएँगे। सबसे पहले हम एक कप जितना पानी मिलाएँगे और फिर से गैस की आंच को मीडियम कर देंगे। सब कुछ अच्छी तरह से मिला लेना है। सब कुछ मिलाने के बाद यहाँ पे मुझे फिर से थोड़ी पानी की जरूरत लग रही है तो मैं फिर से वन फोर्थ कप जितना पानी मिलाऊँगा। अभी इसे अच्छे से मिला लेंगे। अभी हमें ग्रेवी को अच्छे से उबलने देना है। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक मिलाएँगे। नमक हमने पहले भी थोड़ा मिलाया था। इसी के साथ कटा हुआ बारीक धनिया डाल देंगे। इसे भी एक बार अच्छे से मिला लेंगे। सब कुछ मिलाने के बाद ये स्टेज पे हम मिलाएँगे शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च को बिल्कुल भी हमें नरम नहीं करना था तो इसीलिए हम ये स्टेज पे डाल रहे हैं। इसी के साथ दो उबले हुए अंडे हैं जिसे मैंने मीडियम टुकड़ों में काट लिया है तो वो भी इसमें मिला लेंगे। फिर से सब कुछ मिला लेना है।
अभी आप देख सकते हो सब्जी में एकदम बढ़िया शाइनिंग आ गई है, यानी कि इसमें से तेल निकलने की शुरुआत हो गई है। अभी हम सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालेंगे, वो है वन एट टीस्पून जितना सोया सॉस। ये आप सब्जी में जरूर डालिएगा, आपको बिल्कुल ढाबे स्टाइल वाला स्वाद मिलेगा। सोया सॉस बिल्कुल भी ज्यादा नहीं डालना है, वरना जो सब्जी है वो थोड़ी खट्टी हो जाएगी। अभी हम इसमें एक अंडा मिलाएंगे जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है। इसे भी अच्छे तरह से मिला लेंगे। ये स्टेज पे आपको कभी भी इसमें पानी डालने की जरूरत लगे तो आपको गर्म पानी डालना है, ठंडा पानी नहीं डालना है। अभी सब्जी तैयार है। आखिर में इसमें हम वन टीस्पून जितना घी डालेंगे। आप चाहो तो इसकी जगह पे मक्खन भी डाल सकते हो। इसे एक बार फिर से मिला लेंगे। ये लीजिए, dhaba style anda masala की सब्जी तैयार है। इसे हम सर्व कर देंगे। ये रेसिपी आप जरूर ट्राई कीजिए और कमेंट में मुझे जरूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।